इस वक्त पूरी दुनिया में, भारत ही नहीं पूरी दुनिया में सोसाइटी को नेक्स्ट लेवल ऑफ डेवलपमेंट की ओर ले जाने के लिए जो सबसे बड़ा trump कार्ड है, तुरुप का पत्ता जिसे हम कहते हैं, उसका नाम है millennials. ये जो millennial जनरेशन है, इसकी खास एक खासियत है कि ये एक लिंक है between the old and the new. इस millennial जनरेशन ने, और केवल यही एक जनरेशन है, इसी एज ग्रुप जो ब्रैकेट है आ, उसकी मैं बात कर रहा हूँ, थर्टी फाइव ईयर्स तक के जो लोग हैं, ये यंग भी हैं और इन्होंने वो पुराना दौर भी देखा है, ट्रांजिस्टर का दौर भी देखा है और ये न्यू व्हाट्सएप का दौर भी देखा है। इसके कंपैरिजन में जो बिल्कुल ही न्यू लोग हैं, जो अठारह उन्नीस बीस साल के नए लोग, लड़के जो हैं, जो लोग जो जस्ट पास आउट हुए हैं कॉलेज से, उन्होंने वो दौर नहीं देखा। प्री डॉट कॉम बूम के वो जो दौर था, फ्लॉपी डिस्क क्या चीज़ होती थी, वो उस समय का समय क्या था, बिल्कुल ही ऑटोमेशन नहीं था कुछ भी, बहुत सारे चैलेंजेस थे डे टू डे लाइफ में, उसका कुछ अंदाज़ा नहीं उन्हें, पत्र लिखना क्या होता है, ये बहुत सारी चीज़ें हैं day to day life patterns में, they don't know, they have no clue about it. वहीं जो सीनियर तबके के लोग हैं, जो सिक्सटीज़ में हैं, फिफ्टीज़ सिक्सटीज़ में हैं, लेट फोर्टीज़ में हैं, वो हालांकि वो आज की टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं बट उतना स्मार्ट एडेप्ट नहीं हो पाते हैं। तो ये केवल एक millennial जनरेशन जो है, एक गोल्डन लिंक है ये इस दोनों फेज़ के बीच में, और इसीलिए they are much better placed, they are best placed to solve world's problems. और ये हो रहा है। यही कारण है कि बहुत सारे स्टार्टअप्स, कमाल के स्टार्टअप्स आजकल निकल रहे हैं। आप देखेंगे बहुत सारे लोग, चाहे वो आई हों या फिर डॉक्टर्स हों, आई ए एस ऑफिसर्स हों, कॉमर्स में सी ई ओज़ हों, अलग अलग क्षेत्र में ये लोग बहुत कमाल के स्टार्टअप्स कर रहे हैं। तो ये उनको वंचित रखना डिसीजन मेकिंग, पॉलिसी मेकिंग से बहुत बड़ा एक अन्याय होगा उनके लिए भी और हमारे फ्यूचर के लिए। तो ये वक्त हमारे पास ज़्यादा नहीं बचा, केवल पाँच से सात साल का वक्त है, जिसके बाद ये millennials जो है ये they will fade और ये बहुत शायद या तो ऑब्सोलेट हो जाएंगे या फिर ये यंग नहीं कहलाएंगे। तो ये पाँच से सात साल का जो अगला टाइम ड्यूरेशन है, ये बहुत क्रूशियल हो जाता है। जिस तरह हम Renaissance का चैप्टर पढ़ते थे मिडाइवल हिस्ट्री में, उस तरह से सेकेंड वेव ऑफ ग्रोथ और डेवलपमेंट एक नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए देश, समाज को, पूरी दुनिया को, ये millennials सबसे बेहतर लोग हैं और इस उनका यूज़ होना चाहिए। They need to be tapped for society's growth और इसलिए उन्हें मौका मिलना चाहिए। ये गलत है कि उनको हम उनसे हम काम करवा रहे हैं और ऑर्डर्स वो दे रहे हैं जो फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटीज़ के लोग हैं with due respect to them उनको थोड़ा सेक्रीफाइस करना चाहिए अपने तरीके से और हर क्षेत्र में समाज में millennials को ज़्यादा से ज़्यादा लीडरशिप का मौका देना चाहिए। क्योंकि जो हर तरह के ग्राउंड चैलेंजेस को समझता है और जिसने दोनों साइड देखा है टेक्नोलॉजिकल बूम का भी और वो प्री इंटरनेट का जो वो दौर था, वो भी देखा है तो वो सबसे बेहतर प्लेस्ड हैं चेंजेस लाने के लिए सोसाइटी में। और इसलिए उनको लीडरशिप रोल्स मिलना चाहिए पॉलिसी मेकिंग में डिसीजन में सोसाइटी के डेवलपमेंट वर्क्स में पॉलिटिक्स में हर क्षेत्र में उन्हें मौका मिलना चाहिए। और इसलिए इस चीज़ को हम समझें, हमारे पास वक्त नहीं है। ये millennial जो जनरेशन है, इसका गोल्डन फेज केवल अगले पाँच से सात आठ साल तक ही रहेगा। और इस पाँच से सात आठ साल में अगर millennials को हम टैप करके उन्हें लीडरशिप रोल्स हर क्षेत्र में दे पाए तो अगला जो पचास साठ साल का आ, हमारा टाइम होगा वो एक गोल्डन फेज होगा। उसकी कहानी अभी हम लिख सकते हैं। इस पे हमें सोचने की ज़रूरत है।